तो ज्ञानवापी विवाद को लेकर AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने एक बड़ा बयान दे दिया है। उन्होंने कहा कि ज्ञानवापी मस्जिद थी, कयामत तक रहेगी। इससे पहले उन्होंने कहा कि बाबरी की तरह ज्ञानवापी को नहीं जाने देंगे। ओवैसी के इन बयानों के बाद इस मसले पर राजनीति और गर्मा सकती है। AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने अपने ट्विटर अकाउंट से लिखा कि यह बाबरी मस्जिद में दिसंबर उन्नीस सौ उनचास की पाठ्य पुस्तक की पुनरावृत्ति है। यह आदेश ही मस्जिद के धार्मिक स्वरूप को बदल देता है। यह उन्नीस सौ इक्यानवे के एक्ट का उल्लंघन है। यह मेरी आशंका थी और सच हो चुकी है। ज्ञानवापी मस्जिद फैसले के दिन तक मस्जिद थी और रहेगी इंशाअल्लाह। इस संदेश के साथ उन्होंने एक ट्वीट भी शेयर किया। उसमें लिखा कि वाराणसी कोर्ट ने ज्ञानवापी मस्जिद में जहां सर्वेक्षण में शिवलिंग पाया गया, उस स्थान को तुरंत सील करने का आदेश दिया गया है। सील की गई जगह में किसी भी व्यक्ति के प्रदेश प्रवेश पर पूरी तरीके से रोक लगा दी गई है।
तो बाबरी मस्जिद को मुझसे छीन लिया गया। अब हम वही 19-20 साल के बच्चों की, की आंखों के सामने दोबारा मस्जिद को नहीं खोएंगे इंशाअल्लाह ताला। क्या आप तमाम लोग अहद लेते हैं कि हम कोई मस्जिद को नहीं खोएंगे? क्या आप अहद लेते हैं कि अब हम कोई मस्जिद को नहीं खोएंगे? तो अगर अहद लेते हैं तो हाथ उठाकर कहिए नारे तकबीर, नारे तकबीर। इनको पैगाम मिलना चाहिए, मस्जिद को अब हम नहीं खोएंगे। तुम्हारे दिल फरेब और हथकंडों से हम जान चुके तुम्हारे हथकंडों को, और अल्लाह के रसूल।